भाई तुम जब किसी के पति नहीं बन पाए, किसी के बाप नहीं बन पाए, अच्छे बेटा नहीं बन पाए, तो भाई तुम देश के नेता बन गए तो जनता का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि भैया उन्होंने मुझे चुनाव चुन के, उन्होंने मुझे वोट डालकर मुझे प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री बना दिया। अब मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री वह कहते हो कि मैं 80 करोड़ लोगों को खाना दे रहा हूँ, या तुम कौन होते हो खाना देने वाले? तुम नहीं हो खाने देने वाले। तुम्हारे जैसे प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री बहुत सारे लोग आए चले गए। आपको सोचना चाहिए कि जनता को क्या चाहिए। आप जनता ने बैठाए हो पाँच साल के लिए, जिस जनता ने आपको मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनाया है वो जनता आपको पाँच साल के बाद उतार भी सकती है।
जहां झुग्गी वहीं मकान नारा दिया गया था बीजेपी के द्वारा, लेकिन झुग्गी भी तोड़ी जा रही है, मकान भी तोड़े जा रहे हैं, तो फिर ये नारा क्या साबित करता है?
देखिए, बीजेपी के जितने भी नारे हैं उल्टे होते हैं कि जहाँ झुग्गी वहीं मकान, तो कह रहे हैं ना मकान तो देंगे नहीं, झुग्गी भी तोड़ देंगे। उन्होंने कहा था कि बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ, तो जहाँ बेटी कितनी परेशान है देश के अंदर, बलात्कार हो रहे हैं बेटियों के साथ में, उनके साथ में जितना दुर्व्यवहार हो रहा है तो इतना कहीं भी नहीं होगा। और अगर कुछ लोग, एक्टिविस्ट लोग, अम्बेडकरवादी लोग अगर कहते हैं कि भी तुम्हारे जो महापुरुष हुए हैं या तुमने जो जिनको तुम सो कॉल्ड महापुरुष मानते हो, उन लोगों ने शास्त्रों में महिलाओं के प्रति कितनी गालियां दी हैं, तो ये उसको डिफेंड करने के लिए आ जाते हैं। ढोल गवार शूद्र पशु नारी, शूद्र और पशु और नारी की बात करिए तो वहाँ उसको डिफेंड करने के लिए आ जाते हैं। तो नारियों का अपमान तो हमेशा से करते आए हैं, गरीबों का अपमान तो हमेशा से करते आए हैं। और जो मोदी जी सरकार है, जो ये बीजेपी सरकार है, ये anti S C S T O B C minority जो महिला है, ये महिलाओं को पसंद नहीं करती है, इनके धर्मशास्त्र पसंद नहीं करते, इनके जो गुरु हैं वो पसंद नहीं करते। महिलाओं को पैर की जूती माना जाता है और गरीबों को तो ये यहाँ के सेवक मानते हैं।
लेकिन यदि योगी जी भूमाफियाओं के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं तो आप इसको बुलडोजर की सरकार बता रहे हैं, वो जमीन निकाल रहे हैं, सरकारी जमीन कब्जा रखी है लोगों ने, ऐसा कहा जाता है।
देखिए, उनके पास पुलिस है, उनके पास संसाधन सब कुछ है, फिर ऐसी घटनाएं क्यों हो जाती हैं? जब भी वो बुलडोजर चलाने जाते हैं जब भी ऐसी घटनाएं होती हैं। और अभी तो एक महिला और उसकी बेटी ने वहाँ पर आग लगा, मतलब आग लग गई उनमें और उनकी मृत्यु हो गई, तो उसका जिम्मेदार कौन है? क्या आपकी पुलिस ने पहले सब वेरीफाई नहीं किया था? क्या आपके पास सारे ऑर्डर नहीं थे? तो आपकी जिम्मेदारी है ना, ये तो स्टेट की जिम्मेदारी है, स्टेट की पुलिस की जिम्मेदारी है कि अगर एक भी व्यक्ति की जान जाती है तो वहाँ के अधिकारियों की जिम्मेदारी होती है, वो जो जिम्मेदारी को कौन सुनिश्चित करेगा? तो ये जो सरकार है ये अपनी अपनी ढपली अपना अपना राग कर रही है, जैसा जिसके मन में आ रहा है वैसा कर रहा है। कानून को इन्होंने पूरा बर्बाद कर रखा है, लॉ एंड ऑर्डर को पूरा बर्बाद कर रखा है। आपने थानों में देखा होगा, थानों में कोई सुनवाई नहीं है। जाति देखकर वहाँ पर एफआईआर होती हैं, जाति देखकर गिरफ्तारी होती हैं। अगर कोई व्यक्ति कुछ भी कर रहा हो देश के, उत्तर प्रदेश के अंदर, अगर वो उनकी जाति को सूट करता है, उनकी राजनीति को सूट करता है, तो उसके बाद में उसके लिए कुछ नहीं कहेंगे। और अगर कोई अंधविश्वास भी फैला रहा हो तो अंधविश्वास फैलाने देंगे, उसको बॉडीगार्ड और दे देंगे। अगर कोई कानून की बात करता है, संविधान की बात करता है, सम्मान की बात करता है, स्वतंत्रता की बात करता है, न्याय की बात करता है, बंधुता की बात करता है, और उनको लगता है कि नहीं ये हमारी गवर्नमेंट को चैलेंज कर रहा है, हमारे गलत कामों को ये उजागर कर रहा है तो उस पर झूठी एफआईआर लगाएगी ये पुलिस और जेल में डालने का काम। देखो योगी जी और मोदी जी क्या कहते हैं, देश समझता है, देश इनके झूठ को बहुत अच्छी तरह जानता है। जो इनके सरदार हैं मोदी जी, वो देश से कितना झूठ बोलते हैं पूरा देश आज की डेट में जानता है। उन्होंने जो वादे किए थे सरकार में आने से पहले, मैनिफेस्टो जो बनाया था, उनमें जो वादे किए थे कि मैं पंद्रह पंद्रह लाख रुपए दूंगा, वो झूठा वादा निकला उनका। और बाद में कहते जुमला था। उन्होंने कहा था कि दो करोड़ रोजगार देंगे, वो रोजगार वाला जुमला बना दिया। उन्होंने कहा कि पक्के मकान देंगे, कोई मकान नहीं देता। उन्होंने ये भी कहा था कि हम सौ स्मार्ट सिटी बनाएंगे देश के अंदर, एक भी स्मार्ट सिटी नहीं बनी। उन्होंने ये भी कहा था कि बुलेट ट्रेन आएगा, मगर कोई बुलेट ट्रेन आई। उन्होंने ये भी कहा था कि शाइनिंग इंडिया होगा, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास होगा, कोई नहीं है। और अब वो लेकर आए अमृतकाल चल रहा है। यही अमृतकाल होता है कि यहाँ किसी की झोपड़ी को हटाने के लिए जाते हैं, प्रशासन का इतना बंदोबस्त नहीं होता है या इतनी कैपेसिटी नहीं होती उनके अंदर कि एक एक महिला अपनी बेटी के साथ में वहाँ पर मर जाती है, वहाँ उनकी हत्या हो जाती है या जो भी इन्वेस्टिगेशन का मामला है ऐसा कुछ हो जाता है तो उसको रोक नहीं पाते हैं। तो भैया कैसा ये अमृतकाल चल रहा है? तो ये झूठे वादे करते हैं, झूठ बोलते हैं सरकार। मोदी जी और योगी जी जितने झूठ बोलते हैं, शायद देश में कोई नेता झूठ नहीं बोलता है। अगर नेता इस देश में झूठ बोलेंगे तो फिर जो प्रजा है वो क्या करेगी? आप जो बड़े बड़े नेता हैं उनको झूठ जो बोलते हैं, जो वादे करते हैं, इन पर कार्रवाई होनी चाहिए। और ऐसे नेताओं को दोबारा आए तो जनता को पूछना चाहिए कि आपने जो वादा किया था पहला, वो उसको वादे का क्या हुआ? देखिए, जो सरकारें हैं वो कानून के राज को स्थापित करने के लिए बनाई जाती हैं। बुलडोज़र किसी के घर पे भी चले, चाहे ब्राह्मण के घर चले या किसी और के घर चले, वो बिना कानून के नहीं चलना चाहिए। क्योंकि जो उत्तर प्रदेश सरकार है वो बुलडोज़र चलाकर लोगों को डराना चाहती है और ये मैसेज देना चाहती है पूरे स्टेट के अंदर कि हम बुलडोज़र की सरकार चलाते हैं, ना हम कानून को मानते हैं, ना हम लॉ एंड ऑर्डर को मानते हैं, ना संविधान को मानते हैं। जिसका मन करेगा, जिसके घर को हम ढाल मतलब गिराना चाहें उसको गिरा देंगे। तो पहले तो ये जो बुलडोज़र था मुसलमानों के लिए बनाया था इन लोगों ने कि भाई मुसलमानों के घरों पर चलेगा, दंगाइयों को कहें के कि भाई दंगाई दंगाई है, दंगाइयों के घर पर चलाएगा। अब ये बुलडोज़र ब्राह्मणों के घर भी चल रहा है, जो सरकार को समर्थन करते हैं जो लोग, उनके घर पे भी चल रहा है। तो एक बार अगर किसी भी चीज़ की व्यवस्था अगर समाज में पड़ जाती है तो वो सबके घरों को प्रॉब्लम करती है। तो ये जो बुलडोज़र की सरकार है, जब अभी 2022 में दोबारा से चुनाव हुए थे, जब चुनावों में सरकार बनी बीजेपी की, तो उत्तर प्रदेश के लोग बुलडोज़र को एज ए सिंबॉलिक रूप से बुलडोजर को सर पर रख के डांस कर रहे थे कि भाई बुलडोजर की सरकार आ गई, बुलडोजर की सरकार आ गई। तो उत्तर का उत्तर प्रदेश के लोग भुगते बुलडोजर को, जबकि कई बार कोर्ट ने भी उनको डांट लगा दी है कि ये सरकार जो है बुलडोजर की, बुलडोजर को दिखाकर लोगों को डराना चाहती है। अपराधियों से निपटने के लिए कानून है, कोर्ट है, कचहरी है। जब तक आप due due process of law नहीं करेंगे किसी काम को, जब तक बात बनने वाली नहीं है। इसलिए जो सरकार है उनको सोचना चाहिए कि लोगों में बुलडोजर का डर दिखाकर वो इतना दहशत में ना लोगों को ले आएँ कि लोग आत्महत्या करने लगे। जैसे अभी आपने बताया कि एक केस हुआ है वहाँ पे कि माँ बेटी ने मतलब अंदर ही जला दिया उनके बेटे का, तो ये आरोप है कि कुछ दबंग लोगों ने आग लगाई थी, मगर जैसे मीडिया बता रही है कि बुलडोज़र के डर की वजह से या बुलडोज़र के बह की वजह से ऐसा कुछ कांड हुआ है, तो गलत है। कौन-कौन लोग थे उसमें, कौन-कौन अधिकारी थे, उन सब पर कार्रवाई होनी चाहिए, सस्पेंड होने चाहिए और ये बुलडोज़र रुकना चाहिए। ये बुलडोज़र की जो कार्रवाई है उत्तर प्रदेश में रुकनी चाहिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में कानून का राज नहीं है, बह का राज बना रखा है। और बाबा जो सरकार चला रहे हैं वो कानून की सरकार नहीं चला रहे हैं, वो जो, जो उनका मन आता है वो करते हैं। कभी बुलडोज़र चलाते हैं, कभी वो अपराधियों के पर्चे छपवा देते हैं, कभी फोटो लगवा देते हैं। तो अब उन्होंने कानून तो पढ़ा नहीं है। कानून के माध्यम से पूरे देश में राज होना चाहिए। यही जो आज़ादी करने वाले लोग हैं, आज़ादी लेने वाले लोग हैं, उन्होंने देखा, उन्होंने सोचा कि जो देश में जब कानून बना, देश में जब संविधान बना, तो रूल ऑफ लॉ होना चाहिए देश के अंदर। यहाँ रूल ऑफ लॉ नहीं है उत्तर प्रदेश अंदर खासकर। वहाँ पे अत्याचार बढ़ रहे हैं, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, उन पर तो ध्यान है नहीं गवर्नमेंट का, मगर बुलडोज़र पर ध्यान है। तो बुलडोज़र की कार्रवाई करके वो लोगों को मैसेज देना चाहते हैं कि हमारी सरकार कैसे चलेगी।
मोदी सरकार ने वादा किया था कि 2022 तक सभी गरीबों को पक्के मकान दे दिए जाएँगे, कोई भी गरीब है बिना छत के नहीं रहेगा। और यहाँ पर मकान छीन लिया, झोपड़ी तोड़ दी उसकी, वो माँ बेटी को ज़िंदा जलना पड़ा है उसमें।
मैं जब भी तो कह रहा हूँ, इन्होंने वादा किया था कि 2022 तक इंडिया के अंदर, भारत के अंदर एक भी व्यक्ति कच्चे मकान में नहीं रहेगा, जबकि ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट है कि 20 करोड़ लोग रात को भूखे सोते हैं। पक्के मकान की तो छोड़ो, पेट की आग बुझाने के लिए उन पर खाना भी नहीं है। 20 करोड़ लोग रात को भूखे सोते हैं।
अस्सी करोड़ लोगों को अनाज दे रहे हैं मोदी जी।
अरे मोदी जी नाच दे रहे हैं, अपने घर से दे रहे हैं क्या? मोदी जी किसान है क्या? अरे हमारा ही पैसा है, जनता का पैसा है, जनता का टैक्स जाता है, जनता का ही लोग है, देश का ही तो है। ये नेता जो है, कौन बनाता है नेताओं को? नेताओं को पब्लिक बनाती है, पब्लिक वोट देती है, तुमको नेता बनाती है। ये नेता पब्लिक के सेवक है, नौकर है ये नेता। अगर पब्लिक इनको ना चुने तो ये चपरासी बनने लायक नहीं है। अगर कोई पब्लिक ने अपना नेता बनाया है, पीएम बनाया, सीएम बनाया, और वो कहें कि मैं पब्लिक का पेट भर रहा हूं, तो ये तो वही बात होगी ना कि भाई राजा राजा को कह रहा है एक आदमी कि भैया मैं मतलब मैं आपको कर रहा हूँ तो राजा कौन है? राजा है प्रजा। यहाँ पर प्रजा का शोषण किया जा रहा है। जो राजा बनाने का काम करती है प्रजा, वोट देकर जो काम करती है, उसको तो कह रहे हैं कि तुम नौकर हो हमारे, तुम हमारे अकॉर्डिंग चलोगे, हम तुम्हें नाच दे रहे हैं, हम तुम्हें खाने के लिए नाच दे रहे हैं। अरे उन्होंने ही तो तुमको बनाया था, नहीं तुम तो बनने लायक ही नहीं थे। गरीबों को तो और गरीब बनाया जा रहा है। ये कह के भाई भाई लूटना चाहते हैं कि हम फ्री में देना चाहते हैं, हम आपको खाना दे रहे हैं। अरे खाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर रोज़गार दीजिए, शिक्षा दीजिए, लॉ एंड ऑर्डर दीजिए। जो संविधान हमें गारंटी देता है उस गारंटी को पूरा कीजिए। संविधान में जो हमारे अधिकार हैं उन अधिकारों को पूरा कीजिए। आपसे कुछ मांगने की जरूरत नहीं है। जिन लिए, जिसके लिए सरकार बनती है, सरकार खाना बांटने के लिए नहीं बनती है। सरकार बनती है कि एजुकेशन दी जाए फ्री, सरकार बनती है कि मेडिकल फैसिलिटीज फ्री दी जाए, सरकार बनती है कि जो देश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर है वो सही होना चाहिए। सरकार ये बनती है कि जो यहाँ का संसाधन है उन पर सबकी बराबरी कैसी हो, संविधान को कैसे सही रूप से चलाया जाए, इसलिए बनती है सरकार। सरकार सिर्फ खाना देने के लिए नहीं बनती है कि फ्री में दे रहे हैं, फ्री में दे रहे हैं, फिर एहसान कर रहे हो क्या? अब तुम्हें हटा दिया गया तो तुमसे ज़्यादा कोई और आएगा तो वो और ज़्यादा लोगों को सुविधा देगा। तुम कोई अनोखे नहीं हो कि तुम सारी सुविधा दे रहे हो। देखो, रामचरितमानस नहीं चल रहा देश में। कुछ लोग रामचरितमानस को चलाना चाहते हैं। इस देश में तो संविधान चल रहा है और संविधान ही चलता रहेगा। संविधान के सामने सब लोग बराबर हैं। article 14 कहता है कि every citizen of this country equal before the law and equal protection of of the law. सारा जो लोग हैं, जितने भी सिटीजन हैं इस देश के, वो कानून के सामने सब बराबर हैं और कानून का प्रोटेक्शन सबको बराबर है। तो इसलिए कोई ब्राह्मण हो, कुछ भी हो, अगर उसका मर्डर होता 302 ही लगेगी और 302 में ही कार्रवाई होगी। या प्रधानमंत्री मारे या छोटा आदमी मारे या मरे तो भाई उस पर 302 ही लगती है। ये कानून सबके लिए बराबर है। इनके ग्रंथों की तरह नहीं है कि जहाँ पर वर्गीकरण किया गया था कि एक व्यक्ति विशेष, एक जाति विशेष का आदमी अगर कत्ल करेगा तो उसको सज़ा ये होगी, एक जाति विशेष का कत्ल करेगा तो उसको सज़ा ये होगी। अब बराबर कर दिया है। धन्य बाबा साहब डॉक्टर ambedkar कि उन्होंने संविधान में व्यवस्था की है कि एक अपराध की एक सज़ा मिलेगी, सबको बराबर सज़ा मिलेगी, चाहे कोई अमीर है, चाहे कोई गरीब है, चाहे कोई छोटे पद पर, चाहे बड़े पद पर है। और दूसरी बात ये कि हम भगवान, भाग्य, पुण्य, पुनर्जन्म, इन सारी व्यवस्थाओं में, कुर्तियों में विश्वास नहीं करते हैं। लोगों को नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये देश संविधान से चलता है। हमको जो अधिकार मिलते हैं वो संविधान से मिले हुए हैं और संविधान नहीं होता इस देश के अंदर तो इस देश के करोड़ों लोगों को अधिकार नहीं मिलते। देखो, जो अत्याचारी सरकारें होती हैं उसके सामने कोई जाति विशेष नहीं होती है। किसी जाति विशेष पर ज़्यादा करती है, जैसे S C, S T, O B C, minorities, महिलाओं पर ज़्यादा अत्याचार करती है। मगर अत्याचारी को क्या होता है, अत्याचार करने में मज़ा आने लगता है। जब कोई भी समाज का व्यक्ति मिले तो अत्याचार ही करता है। क्या पिछले बार क्या उत्तर प्रदेश में ब्राह्मणों की क्या मौत नहीं हुई थी? क्या ब्राह्मणों को क्या सरकार ने नहीं मारा था? चुन चुन के मारा था?
सत्ता में है सर ये तो।
हाँ, चुन चुन के मारा था। मगर ब्राह्मण क्या है, उसको सिर्फ बीजेपी अच्छी लगती है।
ब्राह्मणों को बीजेपी अच्छी है, उनको मारो पीटो कुछ भी करो, ये ना, नीचे से उनको दही खिलाते रहते हैं, नीचे खीर खिलाते रहते हैं, तो ऊपर से जूते पड़ते रहते हैं, नीचे से दही खाते रहते हैं। तो भाई ब्राह्मणों को अगर सम्मान चाहिए तो वो बीजेपी को छोड़ें और पार्टियों में आएँ और पार्टियों में अपना देखें। और वैसे तो ब्राह्मण बहुत चालाक है, ब्राह्मण को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना आप देखता है। वो ऐसा है इस देश के अंदर कि वो सारी राजनीति की जड़ वही है, सारे अंधविश्वास की जड़ वही है, सारी समस्याओं की जड़ वही है, क्योंकि वो गलती भी करता है और माफ़ी भी नहीं माँगता है। उसके पूर्वजों ने गलती करी और अपने पूर्वजों की गलती की माफ़ी भी नहीं माँगता है, ठीक है ना, चोरी और सीना चोरी करता है। तो ये गलत है। ये मैं ब्राह्मण की और किसी और की बात नहीं कर रहा, मैं एक महिला की बात कर रहा हूँ जो दो महिलाएँ लग जली हैं, जलकर उनको आग लग के और मृत्यु हो गई है। वो काफ़ी दुख दुख वाली घटना है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, किसी भी महिला के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था। अगर हुआ है तो उसकी जांच होनी चाहिए और जो दोषी हैं वो जेल में जाने चाहिए।
लेकिन बीजेपी में सबसे ज़्यादा महिला विधायक है, महिला सांसद हैं ना, स्मृति ईरानी खुलकर के सामने आ रही हैं न्याय दिलाने के लिए इस मैटर में।
नहीं, महिलाओं की जब बात आती है तो उनकी जो महिलाएँ हैं वो कुछ नहीं बोलती हैं, क्योंकि उनको पढ़ा दिया गया है ना, उनको तो पढ़ा दिया गया है, उनको उनके शास्त्र सबसे ऊपर लगते हैं, वो संविधान की बात नहीं करती हैं। उनको तो पढ़ा दिया गया है कि तुम्हारे शास्त्रों में क्या लिखा हुआ है, वो संविधान की बात नहीं करेंगे, क्योंकि संविधान ही उनको आज़ादी देता है। अगर संविधान नहीं होता तो कोई भी ब्राह्मण की महिला, कोई भी क्षत्रिय की महिला, कोई भी वैश्य की महिला अपने घरों से बाहर नहीं निकल सकती थी, कोई राजा नहीं बन सकती थी, कोई विधायक नहीं बन सकती थी, कोई M L A M P नहीं बन सकती थी, कोई राष्ट्रपति नहीं बन सकती थी, कोई I S P से डॉक्टर नहीं बन सकती थी। अगर आज बनी है तो वो because of the constitution of India, Baba Saheb doctor Ambedkar के संविधान की वजह से बनी है। और वो संविधान को पढ़ना नहीं चाहती, क्योंकि नफरत है, जाति के नाम पर इतनी नफरत को हो जाती है उनको, जाति के नाम पर बचपन से ही नफरत पैदा की जाती है उनके माइंड में, उनको जिहादी बनाया जाता है महिलाओं को। फिर महिलाओं सिर्फ भगवान और अपने समाज की बात करती हैं, वो न्याय की बात नहीं करती हैं। इसलिए जितनी भी महिलाएं होती हैं, जो आप बता रहे हैं कि भाई बहुत सारी महिलाओं को भेजा, वो न्याय की बात नहीं करती हैं, वो बोलती नहीं है महिलाओं के इशू पे, उनके उनके जीभ पे दही जम जाती है, क्योंकि उनको समझाया जाता है कि हमारा धर्म रहेगा तो हम श्रेष्ठ बने रहेंगे, और अगर धर्म ही खतरे में आ जाएगा तो आप भी श्रेष्ठ नहीं रहेंगे, क्योंकि हम श्रेष्ठ नहीं रहेंगे। इंसान वो कहता है ना, आदमी ये कहता है ना, ब्राह्मण ये कहता है कि भाई मैं ही श्रेष्ठ नहीं रहूँगा तो तुम कैसे श्रेष्ठ रहोगी, इसलिए वो चुप रहती हैं। वो सब जानती हैं कि उनको आज़ादी किसने दिलाई है, उनको बोलने का अधिकार किसने दिया है, संविधान उनको गारंटी देता है। नहीं तो आज भी ब्राह्मण व्यवस्था में, hindu व्यवस्था में उनको पैर की जूती माना जाता है, कल भी माना जाता था, आज भी माना जाता है। वो धन्य है बाबा साहब डॉक्टर ambedkar का संविधान कि आज अगर कोई अत्याचार करेगा तो जेल में जाएगा।